हाई, माइनेम इस आशीश पाराशर, वेलकम टो मेगनेट ट्रेन इस लेक्चर में हम लोग गाइनेंड्रो मॉफ पढ़ेंगे नाम जितना अजीब है, चीज उतनी जादा इंटरस्टिंग है और इसके उपर सवाल भी उतनी ही बार आया है clear है ना, नाम जीब होने की वज़े से इसे काफी लोग पढ़के नहीं जाते इसी चीज का फायदा examiner उठाता है और question डाल देता है तो NEET और AIMS में इसके question लगाता रहते हैं start करते हैं, गाइनेंड रूम आउफ, बहुत इसी चीज है, एक बार में समझ में आएगी body of some drosophila, अब पहली चीज, जो experimental material है, जिसमें ये चीज हम देख रहे हैं that is drosophila, तो body of some drosophila has some cell with male genotype exo interesting चीज जो यहाँ पे आपने देखी होगी, कि ये पूरी body की बात नहीं कर रहा है some cells, तो भाई ये चीज तो बहुत ज़ादा ध्यान देने वाली है कि ये बोल क्या रहा है, ये ये चीज बोल रहा है, कि कुछ cell जो होते हैं, वो पूरी body की बात नहीं कर रहा है तो ध्यान सुनो, कुछ जो cell है body के, वो male genotype exo के है और कुछ जो बचे हुए cell, ओवियस्सी बात है, female genotype x और x के है पहली चीज, ये चीज दिमाग में रखना और इसी को base बना के चलना कि मान लीजिए कोई body है, उसके आदे cell जो है, वो male type के है और आदे cell female type के है बोया सर कैसे imagine करें, टिक टॉक वालो को imagine कर लो आपने देखा ही होगा, प्यारी प्यारी दो अखियां खूब चल रहा है अब जो interesting चीज है, वो ये है कि आदी body में, जो male का genotype है, वो present है और आदी body में, जो female का genotype है, that is xx, वो present तो ये दो चीज़ें अलग-अलग आप देखोगे एक body में combine हो गए है, gynandromorph सवाल ये उठता है, कि sir, हो कैसे गया, ये कांड हुआ कैसे अभी समझते, such drosophila has half lateral part of male such drosophila experimental material half lateral part जो है, वो male है and the other half lateral part will behave as female आदा हिस्सा male का है, आदा हिस्सा female का है आगे देखते हैं, अब इसी को, क्योंकि दो पार्ट है clear है न, इसलिए bilateral, अगर तीन पार्ट होते तो trilateral, चार होते तो quadrilateral, अभी कितने हैं, दो by मतलब दो, ठीक है न, और lateral है ठीक है न, ऊपर से नीचे, horizontal नहीं है, lateral है bilateral, दो हिस्सों में है, और खड़ा divided है, एक दम clear है न, bilateral, gynandromorph सवाल ये है, sir, imagine तो करवा, बिना example के कैसे समझ में आएगा, तो देखो, यह हमने एक example लिया है, यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे, यह actually में, यह जो है this is bilateral, पहली चीज़ by क्यों, by इसलिए क्योंकि दो हिस्सों में divide है, step by step चलेंगे, lateral क्यों, क्योंकि laterally divide है, अगर horizontal divide होता, तो by horizontal बोलते हैं, तब की तब देखते हैं, लेकिन अभी तो horizontal नहीं है, अभी lateral है, इसलिए by lateral, पहली चीज़, दूसरी चीज़, आप कोई भी एक चीज़ मान लो, for example, इस side का ले लो, तो यह जो yellow color का आपको punk दिख रहा है, इसमें जो characteristic है, यह female वाली characteristic है, अब कैसे यह समझा दूँगा भी, यह मैंने कैसे decide किया, और इस तरफ जो हैं, यह male वाली है, clear है न, अब आप बोलोगे sir, बगल से क्यों मना दिया, यह actually मैं male वाला है, और यह वाला जो है, female characteristic वाला portion है, आधा part देख लो, अलग रंग का है, आधा part देख लो, अलग रंग का है, आधा female है, आधा male है, clear है न, यह चीज़ अच्छे समझ में आ रही है न, शायद female ना दिख रहा हो, तो यहां लिख देते हैं, ठीक है, आधा female है, आधा male है, अगला सवाल, sir, हो क्यों हो रहा है, इसको तो बता हो, example तो हमको समझ में आ गया, form due to loss of one x chromosome, एक x chromosome का नुकसान हो गया था, कब हुआ, अगला सवाल क्या आता है, कब हुआ, यह जो x chromosome loss हुआ, यह कब हुआ, तो एक x chromosome loss हुआ, at time of metaphase, क्या होता है, जब हम cell division पढ़ते हैं, और cell division में, जब हम यह सब पढ़ते हैं, जहां पे हमने pro phase, metaphase, anaphase, stilophase, यह सब पढ़ा था, अब जो metaphase वाली stage आती है, मतलब, जो actually में, यहां पे तो आपको अच्छे से दिखी रहा होगा, लेकिन metaphase में आपने पढ़ा क्या है, वो मैं बता देता हूँ, यह cell है, जो chromosome है, वो यहां इस तरह से arrange हो जाते हैं, plate पे, है ना, इस type से, और जो chromosome है, वो यहां से यहां move करना, चालू करते हैं, move नहीं हुए, move करना, चालू करते हैं, यानि की दूसरी stage, यह metaphase का है, कि जो equatorial plate है, उस पे arrange हो गा है, ना इस cell के हैं, ना इस cell के अभी, actually मैं एक ही cell है अभी, लेकिन हा, ना इस तरफ के हैं, ना इस तरफ के, बीच के हैं, अब क्या होता है, metaphase में यह diagram बहुत ध्यान से याद रखना, क्यूंकि कई बार यही diagram दे के पूछ लेते हैं, तो यह diagram हमेशा याद रखना, बहुत simple है, कुछ भी नहीं, यह chromosome दिखा रहा है, यह क्या चीज दिखा रहा है, chromosome दिखा रहा है, तो ध्यान से सुनना, यह जो भगवान का ऐसा सुदर्शन चक्र जैसा दिख रहा होगा, और rays निकल रही हैं, यह actually में centriole और spindle fiber है, clear है ना, क्या होता है, यह जो chromosome है, यह वाले दिख रहा है ना, यह देखो, ठीक है, highlighter से देखो, यह वाले जो chromosome दिख रहा है ना, यह 2X chromosome है, अगर 2X chromosome है, यानि कि क्या बनेगा, female ही बनेगी, clear है ना, क्या बनेगा, female बनेगी, यह देखो, बन गई, क्यूंकि 2X chromosome है, अब क्या होता है, male side पर चलते हैं, actually में यह divide होने वाले थे, लेकिन twist यहाँ पर यह आया, twist यह आया कि यह ठीक से divide हो नहीं पाए, और ठीक से divide नहीं हो पाए, तो देखो, अब क्या होगा, अब यह होगा, कि इस तरफ के cell को ध्यान दो, यहाँ पर सारे आ रहे थे, chromosome align हो रहे थे, arrange हो रहे थे, twist यह आया, कि एक X chromosome तो आ गया, दूसरा यह जो 0 लिखा है ना, 0 है यह O नहीं है, यह मत सोचना कि एक नया chromosome हमने discover कर लिया, चलो, O हो गया, यह X chromosome के बगल से, Y जो हमेशा लिखा जाता है ना, यह वाला, तो यह Y chromosome क्या है, missing है, और इसी वज़े से यहाँ पर O लिख दिया है, मैंने पहले ही बताया था, अगर कोई चीज missing होती है, तो वहाँ पर O लिख देते हैं, इसको 0 पढ़ना है, इसको क्या बोलना है, 0 है यह, X और 0, clear है ना, यानि कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है, और कुछ भी नहीं अकेला होता, बेचारे को बुरा लगता है, इसलिए हमने 0 उसके बगल से रख दिया है, clear है ना, तो X 0, क्या हुआ कि एक X chromosome जो है, या फिर जो Y chromosome आना चाहिए था, या आने वाला था, कोई भी एक chromosome मान लो, वो आ नहीं पाया, और loss हो गया, गुम गया, खो गया, जब cell divide हो रहा था, यह stage थी, जब cell divide हो रहा था, तो क्या हुआ, ये दोनों तो अपने इधर move कर गए, ये ये वाला तो यहाँ move कर गया, लेकिन ये चौथा वाला जो chromosome था ना, ये move करी नहीं पाया, और cell divide होने लगा, तो ये वाली बात है, एक X chromosome जो है, वो loss हो गया, ये दोखो यहाँ पर भी cell divide हो रहा है, दिख रहा होगा, ये वाला जो है, ये पहुची नहीं पार अपनी जगह तक, जबकि ये दोनों X chromosome अपनी जगह पे है, ये वाला X chromosome अपनी जगह पे है, दूसरा जो chromosome चाहिए था, उसका chromatid यहाँ तक पहुची नहीं पाया, यही होता है गाइनेंडरोम ओफ का कारण, क्या बोला मैंने, तो ये कारण भी समझ आ गया, क्यों होता ये, आगे formation of गाइनेंडरोम ओफ is evidence, ये एक चीज़ का सबूत है, किस चीज़ का, कि Y chromosome जो है, उसकी कोई इज़त नहीं है, सेक्स determination में, उसका बिलकुल भी कोई हाथ नहीं है, वो विचारा बहुत ही simple है, अलग बैठा रहता है, क्या human में ऐसी story है, ना बेटा ना, human में Y chromosome ही तो decide करता है, कि person male होगा या female होगा, लेकिन drosophila में उसकी कोई इज़त नहीं है, तुम हो तो ठीक, नहीं हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, clear है ना, तो यही चीज होती है, जो Y chromosome शो करता है, ठीक है ना, तो यही दिवाली का भी वैसे मौसम आ रहा है, जैसे आपके relative हैं, वैसी Y chromosome है, हो तो ठीक है, नहीं हो तो और भी अच्छा है, आगे पढ़ते हैं, अगली स्लाइड में देखेंगे, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो इसको लाइक करें, शेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठेंक यू,